दोस्तों, कभी ना कभी आपके जहन में भी ये सवाल जरूर आता होगा कि रोटी हमारे लिए बेहतर है या चावल। तो आज का ये वीडियो पूर्णतः आपको इसी बारे में बताएगा कि आपके लिए रोटी का सेवन बेहतर है या फिर चावल का, कैसे और क्यों, ये पूर्णतः फैक्ट्स के साथ इस वीडियो में हम सभी समझेंगे। अंत तक जरूर बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE ki KLA में। ये वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दीजिए। हमें खुशी होती है जब भी आप सभी वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करते हैं तो, और इंस्पिरेशन मिलती है कि आपके लिए अच्छी वीडियो लेकर के आते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। सबसे पहले तुलनात्मक अध्ययन करते हैं रोटी और चावल में से क्या बेटर है हमारे लिए। रोटी में चावल से ज़्यादा फाइबर्स होता है दोस्तों। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की सफाई और कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम्स से बचना है अगर आपको, तो आपके लिए रोटी का सेवन ज़्यादा बेहतर होता है। क्यों? क्योंकि रोटी में फाइबर्स की मात्रा ज़्यादा होती है। जी हाँ, रोटी में चावल से ज़्यादा फाइबर होता है, तो इसलिए आपको अगर कब्जियत की शिकायत रहती है तो बेहतर है। और कब्जियत की शिकायत रहती है तो रोटी भी आप आटे की जगह पर बदल करके किस चीज़ की ले लीजिए, जौ के आटे की ले लीजिए और चने के आटे की ले लीजिए, आपका पेट बिल्कुल साफ हो जाएगा। रोटी को डाइजेस्ट होने में चावल की तुलना में ज़्यादा समय लगता है, पेट देर तक भरा रहता है, ओवर ईटिंग से बचाव हो जाता है। यानी कि अगर आप काम करने के लिए अक्सर बाहर निकलते हैं या हार्ड वर्क करते हैं तब तो आपके लिए रोटी बहुत अच्छी है, क्योंकि आपको जल्दी जल्दी भूख नहीं लगेगी। चावल जल्दी हजम हो जाता है, रोटी देर से हजम होती है। रोटी में मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स के डाइजेशन के लिए बॉडी ज़्यादा एनर्जी का इस्तेमाल करती है। मोटापे की संभावना इस वजह से कम हो जाती है जो लोग रोटी का सेवन करते हैं तो, क्योंकि डाइजेशन के लिए भी आपके शरीर को ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है। चावल में सब्जियां डाल करके पकाइए या सब्जियों के साथ खाइए, इससे चावल की क्वांटिटी कम होगी, फाइबर और विटामिन शरीर को मिल जाएगा। जी हाँ, जब भी चावल बनाइए तो आप उसमें हरी सब्जियां काट करके डाल दीजिए, आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा रहेगा। चावल को भी खाया जा सकता है, तरीके से सेवन कीजिए, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। रोटी खाने से ब्लड में शुगर लेवल ज़्यादा तेजी से नहीं बढ़ता है। खाने के बाद आलस और नींद आने की प्रॉब्लम से बचाव होता है। देखा होगा आपने, जब भी आप चावल खाते होंगे तो आलस से जल्दी आता होगा, लेकिन वहीं पर जब आप रोटी खाएंगे तो उतनी तेजी से आलस्य नहीं आपको घेरता है जितनी तेजी से आप चावल खाएंगे। तो रोटी खाने से चावल की तुलना में ब्लड शुगर लेवल कम बढ़ता है तेजी से शरीर में, इससे डायबिटीज जैसी बीमारियों से आपका बचाव होता है। चावल को दाल के साथ खाइए, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बॉडी को ज़रूरी अमीनो एसिड्स मिल जाते हैं जो कि बॉडी में नहीं बन पाता है। तो चावल के साथ आप दाल का सेवन कीजिए तो आपकी सेहत के लिए अच्छा होता है। दोनों चीज़ें अच्छी हैं और ज़रूरी हैं, लेकिन रोटी का सेवन आपको ज़्यादातर ज़्यादा फ़ायदा देता है। और इसी के साथ साथ आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपको अगर सेवन करना है चावल का तो आप या तो उसमें कोई हरी सब्जी काट करके डाल दीजिए, मिला लीजिए, या फिर दाल के साथ सेवन कीजिए चावल का तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो I think आप समझ गए होंगे कि किन लोगों को रोटी का सेवन करना चाहिए और किन लोगों को चावल का, और दोनों का सेवन करना चाहिए तो किस प्रकार से करना चाहिए, क्या बेहतर होता है हमारे स्वास्थ्य के लिए। आज की ये वीडियो रही, आपके मन में कुछ सवाल रह गया हो तो लिख भेजिएगा कमेंट्स के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियो हम आपके लिए इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई भी सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।